हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में शाक, झाड़ी और वृक्ष, यही सब तीनों बहुत ही आसानी से समझने वाले हैं। तो ध्यान से देखिए, जो कुछ भी दिक्कत लगेगा आप नीचे चैट सेक्शन में लिख दीजिएगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं शाक से। यहाँ पर गौर से देखिएगा, शाक जिसे इंग्लिश में कहते हैं हर्ब और इसे वेजिटेबल भी कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए, वैसे पादप जिसके तने मुलायम हो, हरा हो, खाया जाता हो और साथ ही छोटे होते हैं, उन्हें शाक कहते हैं। परिभाषा साफ साफ कह रहा है कि वैसे पादप जिसके तने मुलायम हो, हरा हो, खाया जाता हो और साथ ही छोटे होते हैं, उन्हें हम शाक कहते हैं। तो उदाहरण में साफ साफ लिखा हुआ है पालक। अब पालक जो होता है वो मुलायम भी होता है, ये हरा भी होता है और इसे खाया भी जाता है और ये छोटे भी होता है। तो पालक जो हो गया वो हमारा शाक का उदाहरण हो गया। उसी प्रकार आगे है धनिया, चना, खेसारी, मटर, मूंग, मसूर, सरसों, टमाटर का पौधा, आलू का पौधा, बैगन का पौधा, गाजर का पौधा, मूली का पौधा, मिर्च का पौधा, गेहूं, धान, बंदगोभी, घास, पुदीना आदि। यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रही है सभी के सभी शाक के उदाहरण हैं। ये शाक के उदाहरण इसलिए हैं क्योंकि इनके जो तना होते हैं ना, मुलायम होते हैं। जी हाँ साथियों, तना होते हैं जो वो मुलायम होते हैं और इनको खाया भी जाता है और ये साथ ही छोटे होते हैं, इसलिए इनको हम कहते हैं शाक। ठीक है, तो यहाँ पर सबके क्या हैं, सब के सब ये शाक के उदाहरण हैं। I hope ये आप समझ पा रहे होंगे। चलिए अब हम समझ लेते हैं झाड़ी। ठीक है, यहाँ पर देखिए झाड़ी जिसे इंग्लिश में कहते हैं बस। देखिए लिखा हुआ है कि वैसे पादप जिसकी तना कठोर हो, ज़्यादा मोटे ना हो तथा ज़्यादा ऊंचे भी ना हो, उसे झाड़ी कहते हैं। साफ साफ परिभाषा में लिखा हुआ है कि वैसे पादप जिसके तना कठोर हो। अब आपको लग रहा होगा कि तना क्या होता है, तो तना आप सिंपल भाषा में थोड़ा सा टाइम लेकर देखिए। यहाँ पर ऐसे कोई पेड़ है तो पेड़ में जो बीच वाला होता है ना, ये तना होता है। ठीक है, तो तना वैसे भी आपको पता ही होगा। तो यहाँ पर देखिए वैसे पादप जिसके तना कठोर हो, यानी नींबू जो होता है उसके जो तना होता है वो कठोर होता है, लेकिन ये ज़्यादा मोटा नहीं होता है और ज़्यादा ऊंचा भी नहीं होता है। तो ऊंचा भी ना हो उसे हम झाड़ी कहते हैं। जैसे नींबू का हो गया, मेहंदी, पुटूस, गुलाब, उड़हुल। यहाँ पर जितने भी चीज़ें हैं ये सब क्या हैं, झाड़ी के उदाहरण हैं। ये झाड़ी के उदाहरण इसलिए हैं क्योंकि इनके जो तना होते हैं कठोर तो होते हैं, कठोर यानी मजबूत, मजबूत तो होते हैं लेकिन ज़्यादा मोटे नहीं होते हैं और ज़्यादा ऊंचे भी नहीं होते हैं। तो ये चीज़ आप ख्याल रखिएगा। तो झाड़ी भी आपको आगे होगा, झाड़ी का परिभाषा ये रहा और यहाँ पर शाक का परिभाषा ये रहा। तो ठीक है, चलिए अब हम समझ लेते हैं वृक्ष।
यहाँ पर गौर कीजिए, लिखा हुआ है वृक्ष, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ट्री। जी हाँ साथियों, ट्री से ही पता चल रहा है यानी पेड़। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि वैसे पादप जिसकी तना कठोर हो, ज़्यादा मोटे हो तथा ज़्यादा ऊंचे भी हो, उसे हम वृक्ष कहते हैं। ठीक है, तो उदाहरण में आपको साफ साफ दिख रहा होगा आम, अमरूद, नीम, पीपल, बबूल, जामुन, ये सभी के सभी क्या हैं? वृक्ष हैं। ठीक है, तो शाक, झाड़ी और वृक्ष आपको समझ में आया कि नहीं आया? अगर आपको शाक, झाड़ी और वृक्ष समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप हमारे सदस्य के हिस्सा हो जाएंगे। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई भी दिक्कत लगा हो तो नीचे ज़रूर लिख दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।